साथ क्यों, इंडी अलाइंस के लोग जब तक सत्ता में थे, इन्होंने देश कैसे चलाया था? देश के भीतर बाजार सुरक्षित नहीं थे, सिनेमा हॉल सुरक्षित नहीं थे, होटल हो, रेस्टरंड हो, रेल्वे स्टेशन हो, कुछ भी सुरक्षित नहीं था, और जो आज फर्स टाइम बोटर होंगे न, उनको तो ऐसी कोई चीज का पता ही नहीं होगा, तो कि उस उम्वा में उनकी उम़र पांच साल, शाल, आत साल रही हो गई, उनको बताना ज़रा अपने 18, 20, 22, 25 साल के बच्चों को, कि कॉंगरेस के जमाने में एनॉंसमेंट होता था, कोई लावारीस चीज दिखाई दे, तो छूना मत, रेल्वे स्टेशन पर, एरपोर्ट पर, बस लावारीस चीज दिखाई दे, कहीं लावारीस टिफिन दिखाई दे, तो दूर रहना पुलिस को बताना, कहीं लावारीस बैक दिखाई दे, तो दूर रहना पुलिस को बताना, कहीं लावारीस कूकर दिखाई दे, दूर रहना बंब होगा, ये लावारिस वाली चीजे यानि एक प्रकार से जीवन का हिस्सा बन गई थी और कहीं पर भी मम फुक्टे थे भाईये बहनों, 2014 के बाद आपके कान पर लावारिस से दूर रहो ऐसा आया क्या? एक खेल करने वाले लावारिस हो गए कर नहीं हो गए? साथ यों दस साल पहले आए दिन बम दमा के होते थे अगर आपको याद हो तो बताएए, नहीं है तो मत बताना बम दमा के होते थे, ज़रा हाथ उपर करके बताएए, बम दमा के होते थे आतंकवादी खुले आम दमकिया जारी करते जग नहीं करते थे सीमाओं पर गोली बारी राज्यों में नक्सली हमले ये रोज की बात थी के नहीं थी लेकिन कॉंग्रेस के सरकार क्या करती थी वो पाकिस्तान से गुहार लगाती थी और कॉंग्रेस अमन के कभूतर उड़ा कर फोटो निकलवाती थी जी अमन के कभूतर उड़ाए जाते थे मौंबतिया जलाई जाते थी वौंबतिया और क्या कहते प्लीज प्लीज हम पर आतंकी हमला मत करो यही बोलते रहते थे अरे बीर भारत भूमी की साथ पर कॉंग्रेस ने बहुत चोट पहुंचाई थी और जब से जब से आपने मोदी को सेवा का मोका दिया तब से क्या हुआ सर्जिकल स्टाइक एर स्टाइक अब पाकिस्तान ने एटम बम की धमकी देना बंद कर दिया है लेकिन साथियों आपको एक और बात नोट करनी चाहिए भारत को धमकी देने का काम पाकिस्तान की तो नहीं इमद लेकि कॉंग्रेस वाले वो फाइल लेके गूम रहे हैं कॉंग्रेस वाले कह रहे हैं कि पाकिस्तान का सम्मान करो उनसे सर जुका के बात करो क्यों उनके पास एटम बम है एटम बम अरे उनके पास रख रखाओ के पैसे नहीं यार कोई मुझे बताएं जब कॉंग्रेस सरकार में होती है कॉंग्रेस जब सरकार में होती है तो दमकी पाकिस्तान देता है और कॉंग्रेस बाहर है तो पाकिस्तान की ओर से वो खुद दमकी दे रहे है पाकिस्तान अपनी संसत के भीतर स्विकार करता है कि उसने आतंग की हमले करवाई लेकिन यहां कॉंग्रेस और इंडिय अगाडी के लोग उसे क्लीन चीट देते हैं कोई जरा बताईए ऐसा क्यों है इंडिय अगाडी वाले पाकिस्तान की तरफ से बैटिंग क्यों कर रहे हैं